नमस्कार और एक बहेंकर बीमारी के बारे में आपको बता रहा हूँ सारी वीवर्स द्याँ से देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पहलाएं जिन बैक्तियों को टिनिटिस की बीमारी होती है, कानों में से आवाज आती है, संक बजती रहते हैं, गंटिया बजती रहती है और वह भैंकर डिप्रेसन में चले आते हैं, उनके लिए यह वीडियो बहुत लाबकारी है, बहुत लाबदायक है इसको जादा से जादा उन लोगों तक पहुचाए जाए जिन लोगों को टिनिटस की बीमारी होती है जिन लोगों को टिनिटस की प्रॉलम रहती है आप अभी देखेंगे कि जिन ब्यक्तियों को टिनिटस की बीमारी रहती है किस भी थाप से अगर उन नहीं समझ पाते नहीं खुद कुछ कर पाते या कहीं उनको डाउट है कहीं गलत फहमी है तो तुरंद हमें कॉल करें या हमारे पास आएं हम उनकी हर चीज को सॉल्व करेंगे बिल्कुल और बैतरी तरीके से आप अभी देखिएगा कि अगर मेरा य इसको किसने के बाद में हम क्या करेंगे फिर हम इसको किसेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारे बारे तेरे चोदे पंदरे सोले सतर अटारे उननीस बीस दोनों को किसेंगे और आप दोनों को एक साथ नहीं कर सकते तो आप पहले सिंगल किजिए अब और फिर उसके बाद में क्या करना है कि इसके बाद में आपको यहाँ पर ऐसे मूँ खोलना है ऐसे मूँ खोलना है मूँ खोलने के बाद में आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ जो हमारी वोन है वो उपर नीचे होईगी और अंगोटे में देखेंगे इस अंगोटे से उसको क्या करेंगे कि इस जगह पे आप आराम से गुसाइंगे जो क्या करना है इसको अंदर से आराम से गुसाइंगे इस तरह इस कान के इस वाले पार्ट पर यहां पर गुसाना है इस तरीके सा आराम से प्रसर देना है जाद नहीं इस जगह पर आपने ऐसे प्रसर देना है ठीक है फिर 20 काउंट करना है देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे ऐसे 20 काउंट करना है फिर 20 काउंट करने के बाद में आप अपनी उंगली से क्या करेंगे कि इसको ऐसे बाहर की तरफ खीचेंगे इसे इस तरीके से इसे जितना खीच सकते हैं इसको ऐसे बाहर की तरफ खीचना है अंदर नहीं ऐसे ही हो पहले 20 सेकंड फिर इसको नीचे खीचना है फिर इसको पीछे खीचना है फिर इसको उपर खीचना है चारो तरफ खीचना है पहले 20 सेकंड फिर 20 सेकंड नीचे फिर 20 सेकंड इदर और फिर 20 seconds उपर ऐसे ऐसे खीजने के बाद में फिर हलक हलका इसको ऐसे रब कर देना है पूरे कान को रब कर देना है इस तरीके से और कान को रब करने के बाद में डेली सुबह इसको डेली प्रेसर से इसको डेली प्रेसर की से दबाईए डेली प्रेशर से दवाईए और इस बाले पॉइंट्स को आप डेली कीजिए जब आपको टाइम मिल रहा है तभी कीजिए जब आपको लगता है कि मैं फिरी हुं तभी कीजिए इसका कोई भी साइड इफेक्ट निए पहुत अच्छा पॉइंट्स है बैठें, दुकान में बैठें, टीवी देख रहे हैं, घर पर बैठें, कहीं फ्री बैठें, किस से बात्चित कर रहे हैं, कहीं भी, आपको लगता है कि मैं फ्री हूँ, जहां आपको comfortable है, आप वहीं इस points को press कीजिए, वहीं इस point को press कीजिए, आपको बहुत अच्छा result कोई भी side effect नहीं है, tinnitus वाली व्यक्ति को काफी लव का रही है, नवस्कार.